How to build a wardrobe design in Minecraft. ये बहुत ही इजी है। इसके लिए हम सबसे पहले सामने की साइड पे तीन अपनी मर्जी कोई भी ब्लॉक लगा देंगे और उसके बाद हम साइड पे तीन तीन ब्लॉक और लगा देंगे इसके। और उसके बाद हमने साइड पे ये जो ब्लॉक लगाए इनके साइड पे हम ट्रैप डोर लगा देंगे। फोर ब्लॉक है तो फोर ट्रैप डोर हम लगाएंगे और वो भी दोनों साइडों पे। ये एक साइड पे हमने लगा दिए, अभी सेम इसी तरह हम दूसरी साइड पे भी लगाएंगे। और उसके बाद हमने जो दरमियान में जो ब्लॉक है ना उनको तोड़ देना है, क्योंकि उनकी अभी हमें ज़रूरत नहीं है। और इनको तोड़ने के बाद अभी हम इसके अंदर आर्म स्टैंड यूज़ करेंगे और तीन हम यहाँ पर यूज़ करेंगे जिनका जो है ना मुंह एक ही साइड पे होना चाहिए, ठीक है। ये टू और ये थ्री, ठीक है। अभी इसके बाद हमने फिर से तीन ट्रैप डोर यूज़ करनी है, ठीक है। Three trap door trap door हम लगा देंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर अभी राइट साइड पे और लेफ्ट साइड पे दोनों साइडों पे हम एक एक पिस्टन लगा देंगे। ये राइट साइड पे हमने लगा दिया और अभी हम लेफ्ट साइड पे भी सेम इसी तरह हम लगा देंगे। उसके बाद हमने इनके दरमियान आर्म स्टैंड लगा देने दो, एक इस साइड पे और एक दूसरी साइड पे, और दरमियान में हम लगाएंगे ब्रेक वाल। और उसके बाद हम पिस्टन को एक्टिवेट करेंगे, लाइक पिस्टन की यूज़ करेंगे रेडस्टोन के रेडस्टोन के साथ। उसके बाद हम ब्रेक वाल, रेडस्टोन और वो पिस्टन सबको हम वो तोड़ देंगे। इसके बाद हमने जो वो ट्रैप डोर लगाया था उनको भी हमने तोड़ देना है। उसके बाद ऊपर की साइड पे हम लगाएंगे स्टेयर्स, तीन स्टेयर लगा देनी, आप अपनी मर्जी के कोई भी लगा सकते हो, ठीक है। इसके ऊपर हमने अभी डेकोरेशन के लिए एक मैं क्रीपर कर्सर रखूँगा और दो, दो लैंटर्न, आप लोग कुछ भी रख सकते हो ऊपर डेकोरेशन के लिए। इसके बाद हम आर्म स्टैंड में इधर हम अभी सूट, आप अपनी कलर अपनी मर्जी से कोई भी कलर अभी सेलेक्ट करके इसके अंदर पुट कर सकते हो, ठीक है। फाइव सूट आप इसमें रख सकते हो। ये पहला मैंने रखा और गोल्डन, ठीक है, दूसरा गोल्डन का मैंने रखा। और उसके बाद हम तीसरा यूज़ करेंगे। तीसरा जो है ना वो लेदर का हमने रख दिया। उसके बाद ठीक है, ये इस ये बहुत ही इजी है और ये बन गया हमारे साथ Wordrobe Design. अगर आप लोगों की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।